मुंबई के पुलिस आयुक्त रहे परमवीर सिंह की एक चिट्ठी से महाराष्ट्र की राजनीति में भूचाल मच गया है। परमवीर सिंह ने सीएम उद्धव ठाकरे को चिट्ठी लिखकर बताया है कि किस तरह गृह मंत्री अनिल देशमुख पुलिस विभाग से हर महीने 100 करोड़ कमाई की मांग कर रहे थे। सचिन वाजे प्रकरण में परमवीर सिंह के तबादले के बाद यह खुलासा हुआ है, जिसने महाराष्ट्र की महाविकास आघाड़ी सरकार और पुलिस महकमे की कलई खोलकर रख दी है। इस मामले को लेकर विरोधी दल बीजेपी हमलावर हो गई है। पूर्व मुख्यमंत्री और नेता प्रतिपक्ष देवेंद्र फडणवीस ने इस मामले की निष्पक्ष जांच के साथ ही सीएम उद्धव ठाकरे और गृह मंत्री को तत्काल हटाने की मांग की है।
मुंबई के पूर्व पुलिस कमिश्नर और सर्विंग डीजी श्री परमवीर सिंह, इन्होंने पत्र के माध्यम से जो आरोप लगाए हैं वो अत्यंत गंभीर है। मैं तो ऐसा मानता हूं कि जो जिलेटिन की स्टिक्स मिली है उससे भी ज्यादा विस्फोटक इस प्रकार के ये सारे के सारे आरोप दिखाई पड़ते हैं। गृह मंत्री जी ने तुरंत इस्तीफा देना चाहिए, वो नहीं देते तो उनको मुख्यमंत्री जी ने हटाना चाहिए और इसकी निष्पक्ष जांच होनी चाहिए। या तो केंद्रीय एजेंसीज इसकी जांच करें और अगर इसमें राज्य सरकार को यह लगता है कि हमको केंद्रीय एजेंसी से नहीं करनी है तो कोर्ट मॉनिटर्ड इंक्वायरी इसकी होनी चाहिए।